तो भाई जो सबसे पहला मेन रीज़न हो सकता है आपकी गाड़ी माइलेज ना दे रही हो, वो आप खुद हो सकते हो। ऐसा हो सकता है कि भाई आपके गाड़ी आपके पापा भी चलाएं और आप भी चलाओ, और आपके पापा को ज़्यादा माइलेज दे रही हो और आपको कम, क्योंकि भाई ये ड्राइविंग पे डिपेंड करता है कि आप कैसी ड्राइविंग करते हो। अगर आप लाइट फुट से ड्राइव करोगे तो डेफिनेटली आपकी गाड़ी ज़्यादा अच्छा माइलेज आपको प्रोवाइड करेगी, मगर आप अगर बहुत हाइयर आरपीएम पे गाड़ी चलाते हो तो भाई आपकी गाड़ी आपको डेफिनेटली कम माइलेज देगी। अब भाई अगर आप अपनी गाड़ी को 2000 से 2500 आरपीएम के बीच में रखते हो तो भाई आपकी गाड़ी के लिए वो सबसे फेवरेबल कंडीशन है अगर आपको बेस्ट माइलेज चाहिए। तो भाई मैं तो यही सजेस्ट करूंगा आपको कि आप हाइयर गियर्स पे और लोअर आरपीएम पे गाड़ी को चलाएं 2 से 2500 पे, ताकि आपको best of the best mileage मिले। जो भाई अब दूसरा पॉइंट है वो ये है कि भाई अपन अभी जो ये गाड़ी आई है ना, नई नई आई है, जिसकी वजह से जिसने बुकिंग भी करी उसको अभी एक डेढ़ महीने पहले ही गाड़ी मिली है, और अभी लॉकडाउन भी था तो भाई लोगों ने बहुत ही कम चलाई है ये गाड़ी। तो भाई जैसे कि सब बोलते हैं कि फर्स्ट सर्विस के बाद जो बेस्ट माइलेज आपको मिलती है गाड़ी में से, तो वो भाई बात सही है बिल्कुल कि फर्स्ट सर्विस के बाद बेस्ट माइलेज मिलती है। पर फर्स्ट सर्विस में ऐसा कुछ तो नहीं करते भाई कि गाड़ी गाड़ी में कोई इंजन ऑयल डालें या फिर स्पार्क प्लग चेक करें। तो भाई ऐसा क्यों है कि फर्स्ट माइलेज के बाद आपको बेस्ट मिलती है वो सर्विस के बाद? क्योंकि भाई उस टाइम तक ना हमारी थोड़ी गाड़ी चल चुकी होती है, यानी कि हज़ार दो हज़ार किलोमीटर, और इंजन जो हमारा न्यू होता है वो ल्यूब्रिकेट हो जाता है, जिस वजह से वो अपना बेस्ट माइलेज प्रोवाइड करना शुरू कर देता है। अब भाई अगर आपको आपकी गाड़ी अभी नहीं है तो भाई डेफिनेटली उसको ल्यूब्रिकेट इंजन होने में थोड़ा टाइम लगेगा रवा होने में, जिसकी वजह से वो कम माइलेज आपको शो कर सकती है। पर इसका मतलब ये नहीं कि भाई आपकी गाड़ी हमेशा ही कम देगी, अगर आप थोड़ा उसको लॉन्ग ट्रिप पे क्रूज़ करोगे तो गाड़ी अच्छा माइलेज ही देगी। जो भाई हमारा थर्ड पॉइंट है वो ये हो सकता है कि भाई गाड़ी का आप यहाँ से देख के बता रहे हो और आप बहुत ही कम जगह पे दूरी पे गाड़ी चला रहे हो अभी, तो भाई उस सिचुएशन में क्या होता है आपकी गाड़ी बेस्ट आपको माइलेज दे रही होती है पर यहाँ पे कम दिखाता है, क्योंकि ये ना आपकी स्पीड को कैलकुलेट और फ्यूल एफिशिएंसी को कैलकुलेट करके बताता ही है। तो इसको थोड़ा टाइम चाहिए होता है भाई अपडेट होने के लिए। जो इनिशियल होता है वो तो भाई होता रहता है, पर वो तो मुझे ज़्यादा कोई यूज़फुल लगा नहीं, क्योंकि वो तो एकदम तीस पे भी चल जाता है, दो पे भी चले जाता है। जो दूसरा आता है ना उसको थोड़ा टाइम चाहिए होता है। अगर आप अब दस किलोमीटर की गाड़ी चलाओगे धीरे धीरे, एवरेज स्पीड आपकी सात आ रही है, आठ आ रही है, तो भाई डेफिनेटली वो कम माइलेज दिखाएगा, पर उसका मतलब ये नहीं कि गाड़ी कम दे रही हो। और एक और चीज़ भाई, जो ये इंफोटेनमेंट ये इसकी स्क्रीन में दिखाता है ना, इसमें भाई थोड़ी दिक्कत है, क्योंकि ये एक दो पॉइंट से कम दिखाता है। अगर आपको चौदह दिखा रहा है ना तो वो पंद्रह या सोलह दे रही है ओरिजिनल में। भाई ये ट्राइबर में भी दिक्कत थी और काइगर में भी दिक्कत है। तो भाई अगर ये थोड़ा कम दिखा रहा है तो इसमें ऐड ऑन कर ले करो, और आप थोड़ी ज़्यादा गाड़ी चलाओ तो बताओ भाई कि आपको माइलेज क्या दे रही है।
जो भाई अगला पॉइंट है वो ये है कि भाई आप अगर सिटी में अपनी गाड़ियाँ चला रहे हो तो भाई कभी भी टंकी फुल मत करवाओ, क्योंकि उसकी वजह से ना आपकी गाड़ी में मान लो आपने दस लीटर तेल डलवाया तो उसमें कम वेट होगा और आपने टंकी फुल करवा ली भाई पचास लीटर तेल डाल के, तो भाई वेट ज़्यादा होगा, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी की माइलेज कम हो जाएगी। और उस वजह से अगर आप सिटी ड्राइव करोगे तो भाई आपको पता ही है कितना ज़्यादा ट्रैफिक होता है, तो और भी ज़्यादा कम हो जाएगी माइलेज। तो हमेशा कोशिश करो कि आप हज़ार दो हज़ार का पेट्रोल ही डलवाओ और अगर लॉन्ग ट्रिप पे जाओ तो ही है अपनी टंकी फुल करवाओ। और भाई अगर इन चीज़ों के बाद भी आपकी गाड़ी का माइलेज इंक्रीज़ नहीं होता है तो भाई डेफिनेटली आपको सर्विस सेंटर में अप्रोच करनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि कोई टेक्निकल इशू हो गाड़ी में स्पार्क प्लग वगैरह से रिलेटेड, जिस वजह से गाड़ी माइलेज नहीं दे रही है। पर भाई मुझको तो लगता है कि यही रीज़न हो सकते हैं कि जिस वजह से गाड़ी माइलेज नहीं दे रही है, क्योंकि अगर गाड़ी माइलेज भाई कैसे नहीं दे सकती, क्योंकि हज़ार सीसी का इंजन है इसमें जो कि कम पावरफुल है अगर हम बलेनो वगैरह से करें, पर इसका थोड़ा वेट ज़्यादा है, उस हिसाब से भी भाई ये बारह तेरह को तो नहीं देगी भाई, अट्ठारह उन्नीस तो आराम से देगी अगर आप क्रूज़ करोगे तो। जो भाई हमारी अगली बात है वो है कि भाई हम आइडल पोजीशन पे जब गाड़ी होती है बहुत दिन बाद, तो भाई उसको ना बेमतलब में रेस देते हैं, मतलब विदाउट एनी रीज़न, जिस वजह से हमारी गाड़ी बिल्कुल भाई इंजन अभी बिल्कुल नया है, प्लस बहुत दिन बाद चल रहा है आइडल पे और आप एकदम रेस दे रहे हो और साथ में एसी ऑन कर दिया, तो भाई उस टाइम पे बहुत ज़्यादा लोड पड़ता है, गाड़ी भी वाइब्रेट होने लग जाती है। तो आप कभी भी कोशिश मत करो कि एकदम से आप गाड़ी ऑन होते ही इंजन को चलाओ, यानी कि इस एसी को चलाओ, थोड़ा इसको एक दो किलोमीटर जब चल जाए जब चलाओ, ताकि इंजन पे कम लोड पड़े। और प्लस अगर आप छोटी छोटी जगह पे इस गा, नई गाड़ी को लेके जा रहे हो तो भाई उससे भी अवॉइड करो, क्योंकि नई गाड़ी को छोटी छोटी जगह पे नहीं ले जाना चाहिए, जिस वजह क्योंकि इंजन पे ज़्यादा लोड पड़ता है, क्योंकि सारे इक्विपमेंट नए होते हैं, फिर एवरेज में भी दिक्कत आती है। तो भाई यही कुछ पॉइंट्स थे माइलेज से रिलेटेड। और अब मैं बता दूं भाई एंड में कि ये गाड़ी आपको आराम से अट्ठारह उन्नीस का माइलेज दे देगी, अगर आप हाईवे पे क्रूज़ करोगे बीस भी दे देगी। बस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, ओवर वेट नहीं रखनी है गाड़ी, और दो से ढाई हज़ार आर पी एम पे चलानी है हायर गियर्स पे। Thank you. अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर कोई भी क्वेरी है गाड़ी से रिलेटेड तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं बेझिझक भाई, उसका मैं आपको रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा जल्द से जल्द। धन्यवाद।